मुख्य मंत्री नितीश कुमार समेत उनके मंत्री मंडल के कई मंत्रियों ने अपने 2020 के आखरी दिन अपनी संपत्ती का ब्योरा दिया है इसमें सबसे अमीर मंत्री मुकेश सहनी है बिहार सरकार में पहली बार मंत्री बने मुकेश सहनी और उनके पत्नी की मुंबई में 18 करोड से अधिक की संपत्ती है वह नितीश कुमार की कैबिनेट के सबसे अधिक संपत्ती वाले मंत्री है उनकी संपत्ती के बारे में बात की जाए तो उनके बैंक खातों में 23,63,000 रुपए जमा है बांड और शेर में 78,80,000 रुपए लगा रखा है इसके अतरिक्त अन्य वित्तिय संस्थानों में 14,00,000 से अधिक का निवेश है कैश 45,500 जबकि पतनी के पास 25,000 रुपए है मुकेश हसैनी का कीमती संपत्ती सबसे अधिक मुंबई में है मुंबई में इनके पास 3 संपतियां है जिनकी कीमत 7,47,000,000 रुपए है मुंबई में इनके पास 9,60,000,000 रुपए का एक घर भी है पत्णी के पास भी मुंबई में एक घर और फ्लाट है जिसकी कीमत एक करोड़ पचिस लाग रुपए है पत्णी के पास साड़े चार सो ग्राम सोना जबकि मुकेश वसैनी के पास 112 ग्राम का गोल्ड है इतनी संपत्ती होने के बाद भी इनकी पतनी पर सवा करोड से अधिक का लोन भी है